हेलो दोस्तों दोस्तों क्या इंडिया की मार्केट अपना बुल रन कंप्लीट कर चुकी है? क्या इंडिया की बुल मार्केट बस यहीं तक थी? क्या इंडिया में अभी लंबा करेक्शन आने वाला है? इस बारे में हम अपने लाइव सेशंस में काफ़ी डिटेल में बहुत बार बात कर चुके हैं। तो इस बारे में अभी रिसेंट में मॉर्गन स्टैनली की भी एक रिपोर्ट आई है, जिसमें उन्होंने पिछले पाँच बुल रन से इस बुल रन को कंपेयर करके अपनी फाइंडिंग्स यहाँ पर रखी है, जो मैं आज आपसे यहाँ पर बात करने वाला हूँ। तो सबसे पहले उनका कहना यह है कि अभी इंडिया की जो बुल मार्केट है वो आगे आने वाले बारह महीनों में भी अच्छा करने वाली है। ये उनको पूरी उम्मीद है कि ऐसा नहीं है कि अब downtrend शुरू होने वाला है। हालांकि उन्होंने अपनी रिपोर्ट में ये भी बोला है कि ये जो पेस है वो कम हो सकती है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि वो जो पेस हमने पहले मेंटेन की थी, अगर पहले हम बीस पच्चीस परसेंट से ऊपर जा रहे थे तो अभी भी उसी पेस से ऊपर जाएंगे, पेस थोड़ी कम हो जाएगी, लेकिन जो अपवर्ड ट्रेंड है वो यहाँ पर कंटिन्यू रहने वाला है। तो इन्होंने जो फाइंडिंग्स दी है उसमें सबसे पहली बात जो इन्होंने बोली है वो ये बोली है कि अभी तक जो पांच बुल रन थी उसमें जो एमर्जिंग मार्केट्स थी, जो बाकी एमर्जिंग कंट्रीज़ थी, यानी कि जो डेवलपिंग कंट्रीज़ थी, उसके कंपैरिजन में इंडिया ने 53% रिटर्न्स अच्छी दी थी। बल्कि जो इस वाली बुल रन चल रही है उसमें सिर्फ 23% अभी तक इंडिया ने उनको आउट परफॉर्म किया है। तो यहाँ पर अगर हम इंडिया की मार्केट को देखते हैं तो उनको उम्मीद है कि बाकी बुल रन के हिसाब से अभी भी इंडिया ने आउट परफॉर्म नहीं किया है बाकी इमर्जिंग मार्केट्स को। तो यहाँ पर उनको उम्मीद है कि हो सकता है इंडिया आने वाले टाइम में बाकी इमर्जिंग मार्केट से और अच्छा परफॉर्म अभी कर सकती है। दूसरा, काफ़ी लोगों को यहाँ पर कंसर्न ये रहता है कि जो पीई रेशो है nifty की वो बहुत ज़्यादा हो चुकी है, तो nifty ओवर प्राइस्ड हो चुका है। तो इस पर मॉर्गन स्टैनली का ये कहना है कि इस वक्त इस मार्केट में पी रेशो से कंपेयर नहीं करना चाहिए हमें, हमें कंपेयर करना चाहिए पी बी रेशो से, यानी कि प्राइस टू बुक रेशो से, जो कि अभी करंट मार्केट में 3.6 टाइम्स चल रही है। वहीं जो एवरेज बुल रन का पीक हमने देखा है, जो पिछले पांच बुल रन का पीक है, उसमें ये price to book ratio 5.2 times हो गई है। यानी कि अगर हम प्राइस टू बुक रेशो से अभी भी कंपैरिजन करते हैं तो हमारे पास काफ़ी ज़्यादा स्कोप है अभी भी वैल्यूएशंस बढ़ने का। तो यहाँ पर उन्होंने ये सब फाइंडिंग्स दी हैं। इसके अलावा जो अभी इस बुल रन में 1.6% से ऑन एन एवरेज हर वीक मार्केट ऊपर जा रही है, वो पुरानी बुल रन के कंपैरिजन में एक जैसा ही उनको दिख रहा है। तो यहाँ पर इस मार्केट के अप ट्रेंड से घबराने की ज़रूरत नहीं है। वहीं जो पुरानी बुल रन थी वो 72 वीक्स के आसपास चला करती थी, लेकिन जो अभी बुल रन हुई है वो 64 वीक्स पुरानी हुई है। तो यहाँ पर भी उनको स्कोप दिखता है कि आने वाले टाइम में बुल रन इंडिया की अभी और आगे रहने वाली है। तो वो इन्वेस्टर्स जो अभी इन्वेस्ट करने से घबरा रहे हैं उनके लिए ये एक अच्छी खबर है कि आने वाले टाइम में भी वो इन्वेस्ट कर सकते हैं। और मैं हमेशा ये बोलता हुआ हूँ कि अगर आप एक mutual fund investor हैं और आप लंबे टाइम के लिए एसआईपी करना चाहते हैं तो हर मार्केट का टाइम आपके लिए सही है, क्योंकि आप बहुत लंबे टाइम के लिए इन्वेस्ट करने वाले हो। आपको ये चीज़ देखने की ज़रूरत ही नहीं है कि मार्केट का लेवल क्या चल रहा है, क्योंकि आप एसआईपी से इन्वेस्ट कर रहे हैं। तो अगर आप एसआईपी इन्वेस्टर हैं तो आप अपनी एसआईपी कंटिन्यू रखा सकते हैं।
नई एसआईपी शुरू कराते हुए भी आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। हो सकता है market time to time correct हो, लेकिन उससे आपकी एसआईपी पे फ़र्क नहीं पड़ेगा क्योंकि आप बहुत लंबे टाइम के लिए इन्वेस्ट करने का यहाँ पर सोच रहे हैं। तो दोस्तों, आप अपने कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको क्या लगता है इस बुल रन के बारे में, और अगर आपको ये आर्टिकल पूरा पढ़ना है तो आप मनी कंट्रोल की वेबसाइट पे ये आर्टिकल को पढ़ सकते हैं। मेरी तरफ से दोस्तों आज इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।